Board students इधर सीबीएसई और आईएससी और यूपी बोर्ड और any other state board, all the board is parents, सभी में एक कॉमन प्रॉब्लम रहती है और वो ये देखने को आती है। वो कहते हैं मैंने अपना Revision तो पूरा कर लिया, थॉरोली Revision कर लिया, टू थ्री बार Revision कर लिया, लेकिन तब एग्जामिनेशन बहुत नियर अबाउट है, only limited days are present between the examination and your preparation, means 4 days, 5 days, these are the time period, this is the time period under which you have to make proper preparation to achieve genius goal there. But either student belongs to any board, okay, any medium, सभी कॉमन प्रॉब्लम रहती है। एग्जामिनेशन में जब बैठते हैं जाकर के, इतना सब तैयार किया, लेकिन इतने सारे चैप्टर्स हैं, फिजिकल है, ऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक है, particularly we are discussing about the chemistry, तो उसमें फिजिकल पार्ट होता है, ऑर्गेनिक पार्ट होता है, इनऑर्गेनिक पार्ट होता है, उनमें बहुत सारे चैप्टर्स हैं, उन चैप्टर के बहुत सारे टॉपिक हैं और उन टॉपिक को कई बार Revision भी कर चुके होते हैं, लेकिन जब एग्जामिनेशन की आप बात आती है उनमें और उनमें लिखना भी होता है, एग्जामिनेशन में पार्टिसिपेट होते हैं, कोई क्वेश्चन अलग-अलग चैप्टर्स के होते हैं, अलग-अलग टॉपिक के होते हैं, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी होती है, रीजनिंग भी होती है, इंटर कन्वर्जन भी होता है, रिएक्शन मैकेनिज्म भी होती है, ओके, वर्ड प्रॉब्लम भी होते हैं। तो एक साथ इनको रिकॉल करके बहुत अच्छा परफॉर्म करना ये थोड़ा डिफिकल्ट दिखता है। डियर स्टूडेंट्स, यदि हम अभी लें आपका एक्सपीरियंस, तो you can on account of your chat response एक बात क्लियर हो रही है कि आपने अभी जेईई मेंस एग्जामिनेशन दिया फर्स्ट सेशन, आपने मॉक टेस्ट बहुत सारे दिए, कंसर्न स्कूल में 1 और 2 प्री बोर्ड भी दिए और उनमें आपका परफॉर्मेंस, आप बहुत अच्छा Revision करके गए थे, सिलेबस पूरा तैयार था, 2 3 4 टाइम्स भी Revision किया था, लेकिन एग्जामिनेशन में तो जैसा आउटपुट आना चाहिए वैसा नहीं। और अब कमिंग बोर्ड एग्जामिनेशन में स्टूडेंट कुछ ऐसे हैं जो केवल बोर्ड के एग्जाम तैयारी कर रहे थे, कुछ स्टूडेंट थे जो नीट की प्रिपरेशन कर रहे थे बोर्ड के साथ साथ, कुछ स्टूडेंट थे जो जेईई मेंस एडवांस की प्रिपरेशन कर रहे थे बोर्ड के साथ साथ। लेकिन अब सभी को कॉमनली बोर्ड एग्जाम में पार्टिसिपेट करके अपने आप को स्किल्ड बनना।
बट यार स्टूडेंट, आपके प्रीवियस रिकॉर्ड बताता है कि मेंस के स्टूडेंट बहुत अच्छे स्टूडेंट थे, उन्होंने बहुत अच्छी थरोली Revision किया था और Revision करने के बाद भी जब एग्जाम में बैठे तो एग्जाम में बैठने के बाद उन क्वेश्चन को देख करके नो डाउट बहुत कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन नहीं थे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, कुछ इंपॉर्टेंट थीम मिसिंग कर गए। अल्टीमेटली जितना अच्छा परफॉर्म करना चाहिए वो नहीं करते। अब उन्हें बोर्ड एग्जाम में बैठना है, टाइम बहुत कम है, अपने प्रीवियस को सोचकर उनका कॉन्फिडेंस लेवल लूज होने लगा। मन में आता है कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, वैसा ही होगा। डियर स्टूडेंट, आपको इन सब का निगेटिव इन्फेक्शन या रिफ्लेक्शन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। क्यों? मैं आपको एक Revision स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूं, सुपर Revision मेथडोलॉजी, जिसके द्वारा आप ये जो लिमिटेड टाइम है इनमें अपनी मेमोरी को रिकॉल करके at least 10 to 15 time revision कर सकते हैं। और जो 10 टू 15 टाइम Revision होगा ये ब्लॉक स्ट्रेटजी पे बेस्ड होगा। अब क्या ब्लॉक स्ट्रेटजी है, मैं आपको प्रीवियस वीडियोस डाल चुका हूं जो कंटिन्यू देख रहे होंगे। हमने फिजिकल का अलग, ऑर्गेनिक का अलग और इनऑर्गेनिक का अलग, क्या how to maintain organic preparation, how to smooth run my physical preparation and how to maintain in, uh, preparation in inorganic chemistry. इनके ब्लॉक वाइज मैंने डाल रखे हैं, आपने देखा होगा। और इन ब्लॉक स्ट्रेटजी के माध्यम से आप पूरे सिलेबस को 10 टाइम नहीं 15 टाइम Revision कर सकते हो। अब बहुत सारे स्टूडेंट देख रहे होंगे उन्हें ये प्रॉब्लम हो रही होगी, 10 टाइम 15 टाइम Revision, अरे हमें 2 टाइम Revision करने में, 2 बार Revision, 3 बार Revision में जान निकल गई, और आप कह रहे हैं कि 10 टाइम्स 15 टाइम। डियर स्टूडेंट, बिल्कुल ये यूनिवर्सल ट्रूथ है कि 10 15 टाइम Revision होती है। मैं अपने क्लास स्टूडेंट को ईच एंड एवरी ईयर इस स्ट्रेटजी के माध्यम से प्रिपेयर करा करके बोर्ड एग्जामिनेशन में 99 और 100 टाइम लग जाती है। तो ये सारे स्टूडेंट्स होते हैं और इसी स्ट्रेटजी को अडॉप्ट करते हैं। Dear student, like my previous experience, I want to explain some most efficiency and evident methodology for you, which will prove bliss for you in coming examination. और ये है क्या डियर स्टूडेंट, मैंने इसका नाम दिया सुपर Revision कॉन्सेप्ट। और इस सुपर Revision मेथड में कैसे अडॉप्ट करेंगे, 15 टाइम Revision कैसे कर लेंगे डियर स्टूडेंट, इसको मैंने डिवाइड किया है 3 स्टेजेस में। Super revision methodology divided in 3 stage.
पहला स्टेजेस है S T R notes, heading topical notes. Second step है, अब इसके फर्स्ट स्टेप में कौन कौन आएंगे मैं अभी डिस्कस कर रहा हूं, और इसका जो सेकेंड स्टेप होगा वो रिकलेक्ट मेमोरी, और थर्ड स्टेप होगा एग्जाम मैपिंग। तो एग्जाम मेमोरी मैप, इन तीनों को कैसे करते हैं देखिए। Dear students, no doubt I am sure that if you will follow to this, no doubt your score must be between 97 and 100. करना क्या है, सबसे पहले इसमें देखिए सुपर Revision कॉन्सेप्ट में पहला स्टेज है, जो फर्स्ट स्टेज आपका है that is H T R. H T R. अब एच टी आर Revision क्या होता है, व्हाट इज दिस? देखिए एच टी आर Revision, ये जो एच टी आर Revision पहले स्टेज में आया, we have divided it in three part. H T R revision को थ्री पार्ट में हमने डिवाइड किया। वैसे मैंने तीन स्टेजेस बनाए, ये पहला, उन तीनों स्टेजेस में ये पहला स्टेज है H T R, heading topical revision notes. अब इनमें क्या राइटिंग करना है आपको, देखिए इसके थ्री स्टेप्स हैं। इसका पहला स्टेप है, समझिए बहुत अच्छी तरह से, it becomes most and most helpful, क्योंकि आपको लग रहा है क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, टाइम कम है, यदि हम प्रीवियस जो मिस्टेक कर चुके हैं फिर ऐसा ना हो जाए, और ये सोच आपकी प्रिपरेशन से क्या कर रही है, दूर ले जा रही है, आपको अट्रैक्ट करने के बजाय रिपेल कर रही है। आप अपने सब्जेक्ट से, आप अपने टॉपिक से कंटिन्यू अट्रैक्शन के बजाय रिपल्सन की ओर मूव कर रहे हैं। बेटा इसमें देखिए, ये जो पहले स्टेज तो मैंने बोला सुपर Revision मेथड, उसका पहला स्टेप है ये, और that is H T R notes. अब एच टी आर नोट्स को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया। पहला इसका पार्ट क्या है, class notes plus NCERT books first and. Dear student, STR में पूरा आपको नहीं पढ़ना है। मैंने जो ब्लॉक स्टडी किया, ब्लॉक जो ब्लॉक स्टडी स्ट्रेटजी है, वो केवल जानते हो क्या है, जो मैंने पहले वीडियो शेयर कर रखे हैं वो सुपर Revision मेथोलॉजी में नहीं है, क्योंकि ब्लॉक स्टडी एक जानते हो कैसी स्टडी होती है, करोन्सिव स्टडी है, मींस लाइन, एक एक लाइन आपको पढ़ना होता है।
जो आपने नोट्स बना रखे हैं, जो आपके पास बुक्स हैं। बट डियर स्टूडेंट अब वो समय नहीं है एक एक लाइन पढ़ने का। ओके, तो सुपर Revision में पहला हमने क्या किया, तो हेडिंग, हेडिंग देखेंगे, उसमें मेन टॉपिक क्या है, हेडिंग एंड टॉपिक राइटिंग। तो पहले कैटेगरी क्या करेंगे, फर्स्ट कैटेगरी मैंने इसमें लिया, आपको नोट्स क्या देखना है, class notes and NCERT book. Means I hope आप जिससे भी पढ़ रहे थे, जिस कोचिंग में पढ़ रहे थे, ऑनलाइन पढ़ रहे थे, सेल्फ स्टडी कर रहे थे, मींस आपने नोट्स तैयार किए होंगे, क्योंकि नोट्स जो तैयार किए जाते हैं वो सबसे बड़ी प्रॉपर्टी आपकी होती है, सबसे ज्यादा वो आपकी हेल्प करते हैं, राइट। वो क्लास नोट्स आपके हैं, आपने बना रखा है, टीचर्स ने बड़ी मेहनत करके बनाया है, जहां भी जिससे भी पढ़ रहे थे, यदि अवेलेबल हैं और नहीं है तो आप एनसीईआरटी बुक दोनों volume, volume first and second, और उनमें जितने भी आप पेज ले लीजिए, एक रजिस्टर पेज ले लीजिए और उनमें चैप्टर पहले ऑर्गेनिक ले लीजिए, और ऑर्गेनिक में जितने चैप्टर्स हैं उन चैप्टर के मेन मेन जो हेडिंग्स हैं, जो टॉपिक हैं, वो टॉपिक लिखते जाइए, टॉपिक सारे लिखते जाइए। आप ये जो नोट सामने रखे होंगे और आपकी एनसीईआरटी बुक होगी, उनके टॉपिक लिखते जाइए। ऑर्गेनिक के सारे टॉपिक लिख डालिए, केवल हेडिंग लिखनी है उनकी, पूरा पूरा मैटर अंदर का नहीं लिखना, हेडिंग लिखनी है केवल, ठीक है। ऑर्गेनिक हो गया, इनऑर्गेनिक हो गई और फिजिकल हो गई, ओके। इनको सारे एक पेजेस को लेकर पेजेस में सारे हेडिंग हेडिंग लिखते चले जाएंगे, और हेडिंग लिखते समय एक माइंड करते जाएंगे, रिकॉल करते जाएंगे, उसके अंदर मैटर क्या है, एक नजर डालते जाएंगे। और इस वर्क में मैक्सिमम मैक्सिमम जो आपको समय लगेगा that is four hours. Four hours में ये एचटीआर नोट्स का पहला स्टेप था। समझ गए, सबके समझ में आ गया होगा। क्लास नोट्स और एनसीईआरटी बुक, आप सारी हेडिंग नोट कर और अंदर का मैटर जो है एक बार देखते चले जाइए, रिकॉल करते जाइए, ताकि आपकी मेमोरी में रिफ्लेक्ट होता है। ओके, इसका जो सेकेंड स्टेप है एचटीआर नोट्स का, सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, क्योंकि आपका न्यूमेरिकल भी है, न्यूमेरिकल पार्ट है, न्यूमेरिकल पार्ट फिजिकल के चैप्टर चाहे हो, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हो या सोल्यूशन हो या केमिकल काइनेटिक्स हो, उन्हें बहुत सारे न्यूमेरिकल्स होते हैं। ओके, तो सारे एक एक न्यूमेरिकल लगाने का समय नहीं है, नहीं Revision कर पाएंगे, एक एक न्यूमेरिकल लगाते चलेंगे, पढ़ेंगे, नहीं हो पाएगा। आपके तीनों फिजिकल में तीनों चैप्टर के न्यूमेरिकल हैं। ऑर्गेनिक में वर्ड प्रॉब्लम होते हैं, compound A react with this to form B, B react then form C, C react with this compound to form D, identify A B C D, ठीक है। और इसी तरह से डी ब्लॉक से, डी एंड एफ ब्लॉक से भी आ जाते हैं इनऑर्गेनिक कंपाउंड का वर्ड प्रॉब्लम। तो वर्ड प्रॉब्लम हो गई और ये तीनों फिजिकल के चैप्टर से जो न्यूमेरिकल हो गए। तो उसके लिए क्या करना है, टी एन आर नोट, इसका सेकंड टॉपिक दिया हमने T N R. T N R में क्या है बेटा, इंडिविजुअल न्यूमेरिकल नहीं आपको करना है, एक एक न्यूमेरिकल करते चले जाएंगे, परेशान हो जाएंगे। तो आप टॉपिक है नोट देखेंगे, इस टॉपिक से रिलेटेड कौन कौन न्यूमेरिकल हैं, उनमें सिर्फ देखते जाएंगे। किसकी मदद लेंगे आप, इसमें मदद लेंगे एनसीईआरटी बुक और आपकी जो न्यूमेरिकल की कॉपी बना रखी है, जो पूरे साल मेहनत किया है, जो मेहनत कलेक्ट किया है आपने, खून पसीना बहा करके डे नाइट एक करके जो नोट्स बनाया उसको इग्नोर कैसे कर सकते हैं। तो आपकी पर्टिकुलर जो नोट्स हैं, उन नोट्स के जो एक न्यूमेरिकल कॉपी है जिसमें न्यूमेरिकल आपने सॉल्व किया, उस कॉपी की मदद लीजिए और NCERT book, only NCERT book, okay. उस एनसीईआरटी बुक में आप कैसे बनाएंगे, तीन चीजें देखेंगे। एक, दोनों volume, volume first and second, specially physical chemistry. Physical chemistry में mean solution, electrochemistry and chemical kinetics. इनमें देखिए क्या करेंगे, in text, in text, example and exercise, in text, example and exercise. आप ये देखते नहीं केवल रहेंगे, आपके पास पेन होगा और रजिस्टर होगा, उसमें देखेंगे कि जैसे सपोज सॉल्यूशन है तो हेनरीज लॉ है, राउल्ट्स लॉ है, okay, elevation in boiling point है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट है, ऑस्मोटिक प्रेशर है। तो इनसे रिलेटेड कौन कौन से न्यूमेरिकल हैं जो मोस्ट इफेक्टिव न्यूमेरिकल हैं, तो उसमें क्या करेंगे, बुक का बुक्स आपके सामने रखी होंगी, ठीक है, उनमें आप रिकॉल करते जाएंगे। न्यूमेरिकल नंबर ये देखिए न्यूमेरिकल है, उसमें क्या लिख लेंगे रजिस्टर में, अब क्या इसमें हेनरीज लॉ अप्लीकेबल है। दूसरे में न्यूमेरिकल कैटेगरी है, ऑस्मोटिक प्रेशर से रिलेटेड है। नेक्स्ट कैटेगरी कौन सी है, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट से रिलेटेड, ये न्यूमेरिकल, उसका topic numerical number, topic numerical number, okay. इस टॉपिक से सॉल्यूशन में इस टॉपिक के इतने न्यूमेरिकल, ये न्यूमेरिकल है, ओके। ऑस्मोटिक प्रेशर से ये न्यूमेरिकल है। ठीक इसी तरह से आप और वो तीनों में देख लेंगे, इंटेक्स में भी, एग्जाम्पल से और एक्सरसाइज से, उससे करेंगे। डियर स्टूडेंट, यही कॉन्सेप्ट आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में करेंगे। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में देखेंगे कोलरास लॉ है, कोलरास लॉ से रिलेटेड कौन कौन से न्यूमेरिकल नंबर, इंटेक्स में कौन सा था, कोलरास लॉ को फॉलो करता है।
एग्जाम्पल में कौन कोलोराडा से रिलेटेड था और एक्सरसाइज में कौन सा कोलोराडा से रिलेटेड था। ओके, तो टॉपिक और ये numerical number, topic numerical number, okay, ये तीनों में करेंगे। और डियर स्टूडेंट्स, मैं श्योर हूं इस बात का और आपको श्योर करता हूं, ये सब करने में you will spend maximum three hours, three hours time लगेगा। वो जो मैंने बताया था थ्योरिकल, वो फोर आवर्स में, ये कितना लगा? थ्री आवर्स में। और इसकी तीसरी, ये किसमें है? सब एस टी आर के अंतर्गत है। S T R heading topic notes, ठीक है ना, यानी H R notes, S T R notes इसको बोलते हैं। और इसमें तीसरा है स्टेज, इस पहले टॉपिक का third stage, that is P Y Q. PYQ, I hope everybody know, previous year question. Previous year questions बहुत मदद करते हैं। क्यों? प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ये होते हैं कि तुरंत आपने देखा, पता लग गया कि आप बोर्ड एग्जामिनेशन में बैठे हैं, जैसे उस क्वेश्चन पे नजर डाल रहे हैं, उस क्वेश्चन में कंसंट्रेट कर रहे हैं, उस क्वेश्चन के सॉल्विंग स्टेप देख रहे हैं। It means you are directly indirectly taking part in concern board examination, right. और उसमें भी इसी तरह से देखना है। आपके पास पीवाईक्यू के लिए कुछ एग्जाम आइडियाज होते हैं, कुछ अदर सैंपल पेपर्स बुक्स होती हैं, कोई अदर्स एग्जाम के समय आपने short solution guess paper type purchase कर लेते हैं, या आपके पास पर्सनल नोट्स हैं, उन न्यूमेरिकल सॉल्व कर रखा है कॉपी में, राइट। उनके अलावा ये पीवाईक्यू के लिए अनसॉल्व पेपर ले रखे हैं, या अदर कोई भी आपने हेल्पिंग बुक्स रखी है उसमें पीवाईक्यू। अब खास करके पीवाईक्यू में organic, inorganic, physical, theory as well as numerical, theoretical और न्यूमेरिकल आप ही देखते हैं, उसमें भी ज्यादा वर्क नहीं करना आपको। टॉपिक हेडिंग बाय केवल हेडिंग देखना है, नोट्स पूरे नोट्स नहीं बनाना है, केवल हेडिंग हेडिंग लिखना है। तो उसमें देखेंगे ईयर डाल देंगे, इस ईयर में इस चैप्टर है, इस चैप्टर चैप्टर वाइज देखते चले जाएंगे, चैप्टर वाइज में ये पीवाईक्यू उसमें लिख लेंगे, इस पेज नंबर में ये पीवाईक्यू है। तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हर चैप्टर देखेंगे। सपोज आपने ले लिया halo alkane and halo arene, तो उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो उसमें भी आप लिख देंगे क्या, topic PYQ, topic PYQ. तो प्रीवियस ईयर की जो सीरीज आपके सामने है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो रखे हैं, या आपने नोट्स में बना रखा है, शॉर्ट नोट बना रखा है, या आपके पास एग्जाम आइडिया या इस तरह के अदर्स जो हेल्पिंग मटेरियल है, एग्जाम शॉर्ट मटेरियल, उसमें पीवाईक्यू है, ओके, उसमें जो क्वेश्चन है उसमें क्या लिख दिया, मींस यदि सपोज करिए वहां पर कोई रिलेटेड उसमें है, कोई नेम रिएक्शन से है और ये आई है, तो ये नेम रिएक्शन है, है ना, नेम रिएक्शन लिख दिया, इससे रिलेटेड इससे कोई क्लियर। यदि आपका डिफरेंस है तो डिफरेंस है पीवाईक्यू का, तो उसमें भी टॉपिक लिखा है ये पीवाईक्यू इस ईयर का है। तो जो आप यहाँ सॉर्ट आउट कर रहे थे, ये टॉपिक लिखते चले जा रहे थे, उनमें सार्ट पीछे क्या लिख देंगे, हेडिंग का नाम लिया पीवाईक्यू, ईयर का नाम लिख दिया, ये 23 में था, ये 21 में था, ये 19 में था। तो ये जो सिलेक्शन कर रहे थे, ये जो टॉपिक लिखते चले जा रहे थे सभी चैप्टर के, केवल टॉपिक हेडिंग हेडिंग लिख रहे थे और कुछ नहीं लिख रहे थे, उनमें आप बीच कॉमन लगा करके या एक ब्रैकेट में उसी के साथ लिख दिया इस ईयर। इट मीन्स आप नजर डालते चले जाएंगे तो ये भी आएगा इस टॉपिक से रिलेटेड, या ये कंसर्न न्यूमेरिकल, या ये इंटर कन्वर्जन, या ये रीजनिंग, ओके, या ये आईयूपैक नेम, या डिस्टिंग्विश अमंग कंपाउंड, ये इस ईयर में था। और ये पीवाईक्यू को इस हेडिंग एचटीआर नोट्स में मैक्सिमम आपको टाइम लगेगा टू आवर्स। ओके, तो डियर स्टूडेंट टोटल टाइम इसमें कितना स्पेंड किया, फोर थ्री सेवन और टू नाइन आवर्स। ये नाइन आवर्स में आपने एचटीआर नोट्स तैयार कर लिया। एक बार फिर मैं कह रहा हूं, एचटीआर नोट्स में डियर स्टूडेंट्स पूरे नोट्स नहीं लिखना है, डिफिनीशन नहीं लिखना है, केवल हेडिंग हेडिंग लिखना है, उनकी हेडिंग लिखना है, नजर अंदर डालते चले जाना, हेडिंग लिखना है। उन्हीं हेडिंग के पीछे ही आप न्यूमेरिकल में भी, इंटेक्स एग्जांपल एक्सरसाइज में भी टॉपिक के नाम लिख दिया न्यूमेरिकल के साथ ही, बुक में लिख दिया, सॉल्यूशन बुक में उसमें भी लिख दिया टॉपिक के नाम, और वहीं साथ में लिख दिया ये प्रीवियस ईयर को में था, एग्जाम में आया हुआ ईयर लिख दिया, या पीवाईक्यू लिख दिया, केवल साढ़े पीवाईक्यू, आपको पता चल गया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ ही है, राइट। ये सॉर्ट आउट कर दिया तो पीवाईक्यू भी आ गया, न्यूमेरिकल के भी हेड्स आ गए, टाइटल, और आपके थ्योरिकल के भी आ गए। थ्योरिकल में आपके नेम रिएक्शन भी आ गए, ऑर्गेनिक में कंपाउंड डिस्टिंग्विश करने वाले भी आ गए, इंटर कन्वर्जन भी आ गए, रीजनिंग भी आ गई, और एक दो क्वेश्चन मैकेनिज्म के आते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको याद रखना चाहिए 25% डियर स्टूडेंट आपके एग्जाम में न्यूमेरिकल का जो वेटेज होगा वो मैक्सिमम 25% होगा, राइट। तो ये पहला स्टेज आपने पूरा किया, this is the first stage. ये ए लिखा था, ये एसटीआर, एसटीआर नोट्स माने हेडिंग नोट्स, तीन चीजें देखा, पहले में क्लास नोट और एनसीईआरटी के, दूसरे में न्यूमेरिकल के लिए इंटेक्स एग्जांपल और एक्सरसाइज से, और तीसरे में पीवाईक्यू। ओके, अब इसका देखिए सेकंड जो स्टेज है, ये फर्स्ट स्टेज था, second stage dear student, second stage होता है रिकलेक्ट मेमोरी।
रिकलेक्ट मेमोरी। अब रिकलेक्ट मेमोरी क्या करेंगे, मींस हमने हेडिंग तो लिख लिया, नाइन आवर्स समय बर्बाद हुआ, नाइन आवर्स समय उसमें स्पेंड किया और टोटल नाइन आवर्स में डियर स्टूडेंट सब कुछ आपके आंखों के सामने। अब रिकलेक्ट मेमोरी इसमें क्या करना है, आपने रिकलेक्ट मेमोरी को ये जो हेडिंग लिखे थे उनके अंदर क्या मैटर है, उनके अंदर भी मैटर होगा। जैसे मैंने टॉपिक फर्स्ट लिखा था, है ना, पहला चैप्टर था, हमने लिया सॉल्यूशन फर्स्ट चैप्टर है। फर्स्ट चैप्टर में ये देखा इसमें टॉपिक है, हेनरीज लॉ था, उसके अंदर एक न्यूमेरिकल था, फिर एक एप्लीकेशन था, फिर एक डिसीज भी थी। तो एक डिसीज से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, एक उसका एप्लीकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, या एक उसके न्यूमेरिकल आ सकते हैं। तो वन टू थ्री है ना, सब टॉपिक थे वो उसके अंदर आपने पढ़ा। रिएक्शन पढ़ी आपने, तो रिएक्शन में नाम लिखा था क्या, विलियमसन सिंथेसिस रिएक्शन, नाम लिखा था वुड्स रिएक्शन, नाम लिखा था गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस रिएक्शन। लेकिन उसमें सब टॉपिक क्या है, रिएक्शन है, उसकी लिमिटेशन क्या है और मैकेनिज्म। तो मैकेनिज्म आप इग्नोर करिए, कम से कम वो रिएक्शन क्या थी, कहाँ कहाँ पे अप्लाई होती, उसकी लिमिटेशन क्या थी, ये अंदर सब टॉपिक है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट ये जो रिकलेक्ट मेमोरी है इसमें हमें उसके अंदर वाले जो हेडिंग लिखे थे उसके अंदर वाले टॉपिक को देखना है। तो डियर स्टूडेंट इसको हम जो रिकलेक्ट मेमोरी करेंगे इस टू कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। ये जो स्टेज है सेकंड स्टेज, इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहले क्या करेंगे, mixing of class notes plus E R T, ये पहला काम किया। पहला वर्क देखते जाइए जो मैंने बताया, आपने शॉर्ट नोट बना रखे, अपने अनुसार बना रखे, नहीं बना रखे हैं। इसमें मैं पूरे नोट्स लिखने की बात नहीं कह रहा हूं। एच टी आर जो आपने बनाए थे, हेडिंग हेडिंग लिखे थे, तो उसमें देखिए इतना जरूरी नहीं होता है कि वो जो आपने नोट्स बना रखे उस पर चैप्टर का सब कुछ आ जाए। तो कुछ मिसिंग उसका है, कुछ उससे जोड़ेंगे, तो आप बुक सामने रख लेंगे, एनसीईआरटी दोनों वॉल्यूम रख लेंगे, आपने नोट्स बनाए उसको रख लेंगे और इन दोनों को मिक्स कर देंगे। कुछ उसमें नहीं होगा तो उसमें दिया होगा, जो उसमें नहीं होगा तो उसमें दिया होगा। कुछ आपने इंटेक्स एग्जाम्पल एक्सरसाइज उसमें यानी दोनों को मिक्स किया, पीवाईक्यू इन सबको मिक्स किया, और मिक्स करने के बाद एक चीज देखेंगे तो उसके अंदर के टॉपिक में भी नजर डालेंगे, अंदर के टॉपिक में जाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर दोनों नोट्स, जैसे हेडिंग आपने क्या डाली थी, हेडिंग आपने डाला कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज।
तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज में अंदर सब टॉपिक में जा रहे हैं, सब टॉपिक कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज में है, ऑस्मोटिक प्रेशर है, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है, डिप्रेशन इन पॉइंट है, और लोअरिंग इन वेपर प्रेशर है। ये सब टॉपिक है। अब आपको पूरा पूरा नहीं पढ़ना है, लिखना नहीं है, आप पढ़ चुके हैं, थरोली रिवाइज कर चुके हैं, प्रिपेयर है, लेकिन कहते हैं एक बार हमें देखना है। और ये क्यों बता रहे हैं, यदि कुछ स्टूडेंट ये करते हैं, चैप्टर देख रहे हैं, अभी सॉल्यूशन तैयार कर लिया और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री तैयार हो गई, केमिकल काइनेटिक तैयार हो गई, वो तैयार करके आप कहते हैं तीन चैप्टर तैयार कर लिया, अब हम ऑर्गेनिक तरफ जा रहे हैं, और ऑर्गेनिक जब गए तब तक वो फिजिकल chemistry आपकी जीरो हो गई। वो इधर से उधर, उधर से इधर भटकते हुए, और ऐसा लगता है जैसे अंधेरे में कहीं रास्ता न दिख रहा, भटक करके फिर अपनी जगह पे आ गए, उन्हें मालूम नहीं था जहां से चले फिर वहीं पर आ गए। तो वो नहीं करना है आपको, नेवर। हमारे जो अचीवर्स हैं जो 98, 95, 99, 100 बोर्ड एग्जाम में लेकर के आते हैं, इवन तो जेई मेंस में भी 99 और 3 स्टूडेंट, अभी आपने देखा मैंने डिस्कस किया था प्रीवियस वीडियोस में कि 100 परसेंटाइल किया कान, कानपुर में जोन में, ये सबसे बड़ा अचीवमेंट था। लेकिन इनका Revision का तरीका वो नहीं होता कि पहले ये तैयार कर लें फिर ये तैयार कर लें, है ना। क्या किया, ये जो रिकलेक्ट मेमोरी में जो हेडिंग लिख लिखा था उसके अंदर के टॉपिक देखना है। तो इसमें पहला क्या करेंगे, क्लास नोट्स और एनसीईआरटी के नोट्स। नोट्स मीन्स वही टॉपिक जो लिखे हैं उनके अंदर का मैटर देख लीजिए, ओके। और इसको देखने के बाद सेकेंड पॉइंट इसी का है, क्या करेंगे, रिव्यू, रिव्यू ऑफ एचटीआर। तो एचआर नोट्स थे, एचटीआर नोट्स थे, यानी जो हेडिंग लिखा था उनको क्या करेंगे, रिव्यू करेंगे। रिव्यू मीन्स समझ रहे हैं ना कि अंदर के टॉपिक को देखेंगे, पूरा लर्न नहीं करना, लर्न तो पहले कर चुके हैं। आपने लिखा, सोचा ये टॉपिक हेडिंग उसके अंदर ये होगा, बैठ करके अपने मेमोरी को रिकॉल कर रहे हैं। और मेमोरी रिकॉल करते समय एक चीज ध्यान रहे, उसके अंदर का जो मैटर है ये रिफ्लेक्स होना चाहिए, ठीक ना। आपके माइंड में फ्लैशिंग आनी चाहिए कि इसमें यहाँ तक था, हमने यहाँ तक पढ़ रखा था। केमिकल काइनेटिक में यदि पढ़ रहे हैं तो केमिकल काइनेटिक में फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन पढ़ा, तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन उसमें लिखा है, तो उसके तुरंत आपका फ्लैश होगा कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में तो केमिकल काइनेटिक्स भी होता है, हाफ लाइफ टर्म्स में भी केमिकल काइनेटिक होता है, उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी होता है। और फर्स्ट ऑर्डर में क्या बताया गया, जितने रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन है वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में ही काउंट होते हैं। और आपको ये देखना है यदि रिएक्शन गैसियस स्टेट में है तो उसके लिए फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का काइनेटिक डिफरेंस होता है, डिफरेंट होता है। ये क्या करेंगे, कंटिन्यूअस रिकॉल करेंगे, रिकॉल करेंगे, क्योंकि रिकॉलिंग मेथड जो होता है आपके अंदर के अंदर के मैटर को एवरग्रीन कर लेगा। और डियर स्टूडेंट जब ये Revision करते जाएंगे, जो कॉम्प्लिकेटेड चीजें तुम्हें याद नहीं आ रही थी, continuous revision, many times revision, 10 to 15 time revision, ये वो चीज है जो आपके कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम को भी एवरग्रीन कर देती है। जब एग्जाम में बैठेंगे बार बार वही नजर आएगा और आप बहुत स्ट्रांगली अटेम्प्ट करते चले जाएंगे। बट डियर स्टूडेंट, ये आपको रिकॉल करने में मीन्स हेडिंग देखा उसके अंदर का, बैठ के ऐसे सोच रहे हैं, रिकॉल कर रहे हैं कि क्या क्या था। हो सकता है उसमें बहुत सारे टॉपिक रिकॉल मेमोरी में ना आ पाए, तो आप तुरंत उसी समय जो नहीं रिकॉल में आ पा रहे थे, तुरंत बुक सामने आपके रखी चारों तरफ, ये नहीं ढूंढना है कि बुक कहाँ ढूंढे कहाँ रखी है, सब आपके सामने होनी चाहिए। ओके, तुरंत आप उसी समय खोल करके अंदर देखिए क्या टॉपिक था, क्या गड़बड़ था, है ना। इसको बोलते हैं क्या, recall memory, review in memory. कोई न्यूमेरिकल है तो न्यूमेरिकल का ध्यान गया, केमिकल काइनेटिक्स से था तो आपने देखा था, एक न्यूमेरिकल ऐसा भी था, तुरंत माइंड आएगा। एक न्यूमेरिकल था कि number of the fraction of molecules whose energy is either equal or greater than its क्या एक्टिवेशन एनर्जी। तो रिकॉल माइंड में किया, हाँ इससे तो एक इंटेक्स में न्यूमेरिकल दिया हुआ है, इसी से रिलेटेड है। एक पीवाईक्यू में इस ईयर में दो इससे पूछे गए तो इसी से रिलेटेड है। ओके, डेटाबेस न्यूमेरिकल है, तो इसको कहते हैं रिव्यू करना। जब नहीं आ रहा है फिर उसको देखिए, फिर उसको देखो, और ये एक साथ जाएगा, ऑर्गेनिक के सारे चैप्टर, इनऑर्गेनिक के सारे चैप्टर और फिजिकल के सारे चैप्टर। तो ये जब रिकॉल कर रहे होंगे मेमोरी में, जहां गड़बड़ कर रहा है, मिसिंग कर रहा है, उस समय अपने पेशेंस को बिल्ड करिए। पेशेंस बिल्ड करना आपकी प्राइमरी सक्सेस का पहली आइडेंटिफिकेशन, राइट। और उसको देखते जाइए, देखते जाइए, बार बार देखेंगे तो I hope first time जब इसको करेंगे, ये पूरा उसके अंदर का मैटर देखेंगे, रिव्यू करेंगे मेमोरी को, तो डियर स्टूडेंट इसमें आपको seven to eight hours time लग सकता है, seven to eight hours time लग जाएगा। तो नाइन आवर्स उसमें लगे थे आपके, सेवन टू एट आवर इसमें लग गए टाइम। ओके, लेकिन डियर स्टूडेंट ये सर्टेन है कि इसको जब दो तीन बार Revision करेंगे, फर्स्ट Revision में तो सेवन टू एट आवर्स लगे, और इसी में after using three to four revision, three से फोर Revision इसको ऐसे करेंगे, नहीं रिकॉल करेंगे मेमोरी को, हेडिंग देखेंगे उसके अंदर की मेमोरी, हेडिंग देखेंगे उसके अंदर के सब टॉपिक देखेंगे, बार बार रिकॉल करेंगे, नहीं आ रहा खोल के देखेंगे, तो इसमें पहले लग गया है सेवन टू एट आवर्स। लेकिन सेकेंड थ्री फोर Revision के बाद डियर स्टूडेंट ये टू से थ्री आवर्स तक सिमट जाएगा। ये घट के कितना आ जाएगा, टू टू थ्री आवर्स में आ जाएगा। मीन दो से तीन घंटे में आप फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक Revision कर लिया। और डियर स्टूडेंट्स एक चीज ध्यान रखिएगा, इसमें आपको एक चैप्टर नहीं, सारे चैप्टर फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक तीनों ब्लॉक के एक एक टॉपिक और उसके अंदर का Revision कंटिन्यूअस होता चला जाए। और फाइनली, फाइनली आप क्या, और ये Revision आप कितने, डियर स्टूडेंट नो डाउट मैं आपको श्योर करता हूं कि 10 टू 15 Revision विद इन 4 डेज में आप कंप्लीट। 15 Revision सीक्वेंस मैंने अपनाया, आप अच्छी तरह देख लीजिए। और थर्ड है सी, तो थर्ड स्टेप ऑफ Quick revision, जो सुपर Revision मेथोलॉजी का थर्ड स्टेप है वो exam memory map. Exam memory map. अब एग्जाम मेमोरी मैप के लिए डियर स्टूडेंट्स हमारे Chemistry by Dr.Parihar channel में देखेंगे तो मैंने ऑर्गेनिक के लिए, इनऑर्गेनिक के लिए, फिजिकल के लिए अलग अलग ब्लॉक स्ट्रेटजी आपकी बना रखी है। ओके, कि इसमें कौन से टॉपिक पहले देख लें, नेम रिएक्शन में क्या क्या देखना है हमें, compound distinguish between the compound, organic compound में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये भी होती है कि प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी अल्कोहल में डिफरेंस बताइए, प्राइमरी अमाइन और एनिलीन के भी डिफरेंस बताइए, एथेनॉल मेथेन ये डिफरेंसेस कौन कौन से हैं, ठीक है, इंटर कन्वर्जन मेन मेन कौन से हैं, रीजनिंग किसकी आ सकती है, रिएक्शन की लिमिटेशन किसकी पूछी जा सकती है, प्रिपरेशन प्रोसेस में किसकी सबसे ज्यादा इफेक्टिव है, ओके, और वर्ड प्रॉब्लम किस चैप्टर ज्यादा आने की उम्मीद है, केस बेस्ड क्वेश्चन ऑर्गेनिक में किससे ज्यादा आ सकते हैं, फिजिकल में कौन सा सेल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, किन न्यूमेरिकल में ज्यादा वेटेज दिया गया है, ये मैंने ब्लॉक प्रिपरेशन स्ट्रेटजी जो बना रखा है ऑलरेडी आप देख सकते हैं मेरे वीडियोस में पड़े हुए। ओके, तो डियर स्टूडेंट्स ये स्ट्रेटजी आपको अप्लाई करने में, ये देखिए जो मैंने आपका चार्ट बनाया, एक बार नजर डालेंगे, ये था आपका fast, super fast, super revision method, clear. और इससे नो डाउट आप 10 टू 15 Revision पूरे सिलेबस को कर लेंगे, क्योंकि चैप्टर पढ़े, फिजिकल पहले 2 दिन लगा दिया, फिर 2 दिन ऑर्गेनिक में लगा दिया, और एक दिन आपके लिए किसका बचा, इनऑर्गेनिक के लिए। पेपर कैसे हो सकता है, प्रिपरेशन आपकी अच्छी नहीं हो सकती है, कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं कर सकता है, और जब ये चीजें वीक रह जाएंगी तो आप कैसे उम्मीद करते हो बेस्ट परफॉर्मेंस होगा। ये मैथोलॉजी आपको अडॉप्ट करना है, याद रखना। एच टी आर पहले एक मिनट में खत्म किए दे रहा हूं। H T R means heading topic revision notes, उसमें सारी, सारे चैप्टर के ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक फिजिकल के पेज बनाइए, नोट्स लिखते चले जाइए, हेडिंग हेडिंग लिखते चले जाइए। सेकंड 3 पार्ट में डिवाइड करके क्लास नोट, एनसीईआरटी, फिर पीएनआर, इंटेंस एग्जाम्पल एक्सरसाइज और पीवाईक्यू। इसमें 9 आवर्स टाइम गया।
और इसके बाद दूसरा जो रिकलेक्ट मेमोरी सेकेंड स्टेप था, इसमें नोट्स एनसीईआरटी के और जो आपने बना रखे नोट्स, क्लास नोट्स किसी टीचर की मदद से, ऑनलाइन की मदद से, सेल्फ के द्वारा, उनको मिक्स कर दीजिए। और मिक्स करने के बाद दूसरा जो क्या करना है, रिकॉल मेमोरी। उस मेमोरी में आपको बार बार जाना है और देखना है उसमें कि कौन अंदर का टॉपिक छूट रहा है, और छूट रहा है तो तुरंत उसी समय बुक सामने रखे होगी, उसके अंदर चले जाइए। न्यूमेरिकल में भी, ऑर्गेनिक में भी, रिएक्शंस में भी, डिफरेंस में भी, और इनऑर्गेनिक के जो डी एंड एफ में, और कोऑर्डिनेशन chemistry में, ये ब्लॉक में डाल रखा हूं, उनको आप देख सकते हैं, राइट। और फाइनली एग्जाम में उससे ले लीजिए। तो इसमें नाइन आवर उसमें लगे थे, एट आवर्स इसमें लगे, नाइन एट सेवेंटीन आवर्स हो गए। और यहां पर जब दो तीन बार Revision इसको कर लेंगे तो मात्र एक Revision के में जानते हो कितना समय लगेगा, two to three hours, maximum three hours लगेगा। तो आपके पास dear student total time you know seventy five hours है टोटल। तो वन जीरो एट आवर्स आते हैं आज से लेकर के सिक्स के लास्ट ट्वेंटी सिक्स तक वन हंड्रेड एट आवर्स आते हैं, जिनमें आपके सिक्स आवर्स सोने के लिए और टू आवर्स अदर कर दीजिए तो सेवेंटी फाइव आवर्स बचते हैं। टोटल सेवेंटी फाइव आवर्स आपके पास हैं। उन सेवेंटी फाइव आवर्स में पहले आपने जो एच आर नोट्स बनाए उसमें आपने स्पेंड किया नाइन आवर्स, फिर आपके उसके अंदर के टॉपिक पॉइंट देखने में कितने स्पेंड किया, एट आवर्स, ओके। और फिर ये पहले Revision में हुआ देखने के बाद, और जब सेकेंड Revision में टू थ्री आवर्स लगेंगे तो थ्री थ्री आवर्स में कितने Revision करेंगे, और जितने ज्यादा Revision होंगे डियर स्टूडेंट जब एग्जाम में बैठेंगे जाकर के, तो आपके अंदर कोई ऐसा वीक पॉइंट नहीं होगा जो वहां पर आपको नर्वस कर सके, जो आपके कॉन्फिडेंस को लूज कर सके। और डियर स्टूडेंट मुझे उम्मीद है आप बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, नो डाउट। इसको जरूर फॉलो करिए। वीडियो आपका अच्छा लगा तो अभी तक इस चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो जरूर इसको सब्सक्राइब करिए। Dear student, we are trying to spend a lot of material and tips for your strong level preparation in chemistry, block level preparation in chemistry, super level preparation in chemistry. Best of luck.